एवरेज फिल्लिंग, एवरेज बॉलिंग, एवरेज काप्टिंसी और एवरेज बॉलिंग हम करते हुए, वेरी डिसपॉंटिंग और मुझे ठीक नहीं लगा, क्योंकि मुझे लगा यार के पाकिस्तान इसे बहुत बेतर टीम थी लेकिन ऐसा कुछ भी नजब नहीं आ रहा बिल्कुल ना मैं फिटू ना मैं फार्टू क्योंकि बहुत अफसोस हो रहा है, मुझे बहुत दुख हो रहा है देकर, बड़ी आप उमीद दिला रहे थे, कि पाकिस्तान टीम यूएसे के साथ तो ऐसे ऐसे कर जाएगी, पाकिस्तान को तबाह कर दिया, बरबाद कर दिया फना फिलना कर दिया, तुम लोगों ने यार शरम आनी चाहिए तुमको, शरम नहीं आती, खेरत नहीं आती, ये पैमाना है, ये आपकी किर्केट है और ये आपके वो जनाजे, इन बौतों पर आप कंपेर करते, मजाक उड़ाया है, कमेंटरी बॉक्स में मजाक उड़ाया ये पाकिस्तान, ये है वो पाकिस्तान, जिसके लिए हम तरस रहे हैं, ये इंडिया को शिकस्त देगा, वा, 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 ये शकलें इंडिया को शिकस्त देने वाली है, जो USA के बच्चों के सामने, तुम लोगों की ये हालत है भाई USA के साम, तुमें तो पका भाई Ireland पह अब आपने क्रिकेट का बाते हैं इंडिया को पहल रही होते हैं असल बाप तो हमारा है यह ना हम उनको कैसे मार सकते थे लानत है जहन्नम की लानत थे बेगायरतों के ऊपर यकीन करो इतनी वाहियात बैटिंग हमने पाकिस्तान की दरफ से शाहिद इंडिया के गेंश पी कभ हैं हम USA के खिल रहे हैं मतलब इतनी खुशी से इंसान मैश लगाता है यार टीवी आउन किया आज के सारे मिलके बैठें और यह सूर के हाल देखने के लिए हम आपर बैठें शरम नहीं आती तुम लोगों को इस तरह की किरकेट के लोगे क्या उन्होंने और यह गेंड़ा यह स्पिनर का स्पेचलिस्ट है और स्पिनर के हाथ हो आउट हो रहा है ओभाई गाट ना मैं फिटू ना मैं फार्टू क्योंकि बहुत अफसोस हो रहा है मुझे बहुत दुख हो रहा है देकर बड़ी आप उमीद दिला रहे थे कि पाकिस्तान टीम USA के साथ ऐसे ऐसे कर सुन-सुन के थविर स्यासी प्यान आता है ना कि हमारी टीम यह कर देगी वह कर देगी वह वक्त पड़ा भी यह पड़ा है कुछ भी नहीं हो रहा USA है USA उनका पहला टॉर्नमेंट है पाकिस्तान कई T20 खेल चुका है पाकिस्तान ने T20 में इंडिया रसी टीम को आल आउट किया था यही प्लेयर्स थे भाई आज हम कहां खड़े हैं हम USA के खिलाफ ऐसे डर डर के खेल रहे हैं मतलब इतनी खुशी से इंसान मैच लगाता है इसफी और आउट है यह क्या आफ देखने के लिए और इस शुरत अठीक आफ़ार बेखने के लिए हम आपर बैखें फिर मुझे आउक्र जाम आफ़र गरन योहां पर मिलने के लिए दूब紮ायखए रही पर्रफ़ोंठीप अ वन फिफ्टी का स्कोर बना है तो आप मुझे बताएं कि आप वहां पर क्या करेंगे इंडिया के खिलाफ आप क्या करेंगे मतलब इंडिया आपको 50 पर आल आउट कर देगा और आप करेंगे भाई वो तो विकेट का मसला था पिच का मसला था या टीम बहुत स्ट्रॉंग थ दोजार चोबिस के अंदर पाकिस्तान का पहला मैच पाकिस्तान का पहला मैच दुनिया की क्रिकिट में पहली मर्तबा डेबियू करने वरी टीम लुएसे के साथ था लेकिन हर बार की तरह बाबर की कैफ्टन सी के अंदर पाकिस्तान टीम मुझ काला करवाकर दुबारा हार गई पाकिस्तानी मीडिया कहना है कि आज के दिन जो शिकस्त हुई है इस हार से ये बात थाबित हो गई है कि पाकिस्तान टीम के अंदर जियो परसनल भी क्वालिटी नहीं है कि वो मैडी सके बिलखसूस पूरी टीम के अंदर ना बैटिंग है ना बोलिंग है तोटल बनाया और बड़े मुश्किल से मरते मरते टोटली बैटिंग बिचको बीटन और फ़पकिस्तान की गंटा बोलिंग एक नई टीम के सामने वन फिफटी ना बिनांब बिना बचा सकी ये हाल है पाकिस्तान की बोलिंग और अगर बात करते ime का और की सूपर रखर के हमारी क्रिकٹ का ये लेवर ले गया है कि ऐसी टीम जो क्रिकٹ पहली मरतबाई है उससे भी हार जाए अगेन बाबर आदमी कैप्टन सी में पाकिस्तान दुबारा हार गया हर बार की तरह पहले चेंपिन ट्रफी हारा पिर ओडिये वर्ल्ड कप हारा पिर इस्या कप हारा और सीम अकरम है कि आज के मैच में पाकिस्तान की बॉलिंग पाकिस्तान की बेटिंग पाकिस्तान की फिलिंग बहुत रही आजम खान दुबारा लगतार चोथे मैच के अंदर आजम खान जीरो पर उट हो गए जीरो पर उट हो ना टीटमटी फॉमेट में लानत की बात है जो क हर टीम से जीत कर इंडिया से हार कर नमबर तू पर आ जाएगा और टोप की दो टीमें क्वालिफाइड करेंगे पाकिसान नमबर तीन पर आकर किसी भी सुथ क्वालिफाइड नहीं कर सकता उनकी उकात क्या मताबिक खेल क्या गया था उनको आप क्यापू रोई छर्मा ने कर फिफ्टी टू मारा था उस पिछ के उपर जहां यह गंटे का बच्चा दो वाले भी खेल जाता मेरे मुपे चपेड मारी थी आके 44 रंज तनुन तालिस बालों पर ती त्वंटी क्रिकिट में वर्ल्ड कप चैसी स्टेज पर तीम के यह लग्वाक है यह बंदा चला गया है बुलर लिक्पस्षिक मौल विए एक् राटी करके आरे हो यह क्योंसी यह कोंसी क्रिकिट अयरे क्रिकिट का अपने जिनाजा निकाल दिया हुए वेड़ांज कर दिया आपने क्रिकिट का बातें यंदिया को पेल रहे होते हैं इसके लिए हम तरस रहे हैं ये इंडिया को शिकस्त देगा वाँ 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 ये शकलें इंडिया को शिकस्त देने वाली है जो USA के बच्चों के सामने बिगारे थे हो लोग के जो जाके नीचे रिड़ जाते हैं ऐसी टीमों के और अपनी कौंग को जलील अरुस्वा करते हैं यकीन कीजिए दूआ मांग रहा था मेरी जिसको आपका खुद गेंडा कह रहा है आज आपने देख लिया अरे भाई उससे तुम बल्ला नहीं हिलता जो कमेंटेटर है वो कहता है वेरी लेजी वेरी लेजी बैट मूवमेंट और यह गेंडा यह स्पिनर का स्पेशलिस्ट है और स्पिनर के हाथों हाउट हो रहा है ओ माई गाड असल बाप तो हमारा है यूएस ना हमने उनको हम कैसे मार सकते थे लानत है जहन्नम की लानत है इन बेगारतों के उपर यकीन करो इतनी वाहियात बैटिंग हमने पाकिस्तान की दरफ से शायद इंडिया के गेंड बहीं ही देखी है जो आज इन लोगों ने आउका दिखाई मारते हैं और आज उनने पर फिर से मारा तुम लोगों की यहालत है भाई यूस एक साथ तुम्हें तो पका भाई आईरलेंट पहलेगी एक तो यह आजम खान घंडा दुबारा जीरों पर आउट हुआ है यह बड़ा